Hello guys, welcome back to my new video. में बात करेंगे NIFTY 50 prediction for Monday and for next week कि क्या हो सकता है। आज का दिन कैसा था? आज का दिन बहुत ज़्यादा बोरिंग था। मैं बताऊंगा आज के दिन में क्या हुआ, कैसे हुआ, अब क्या हो सकता है। आज मार्केट ने अपने आप को होल्ड किया, कल के लो को ब्रेक नहीं किया, ये एक अच्छी बात है। लेकिन जो क्लोजिंग दी है मार्केट ने वो बिल्कुल लो पर दे दी है। आज के दिन क्या प्रॉफिट हुआ उस पर बात करेंगे, क्या ट्रेड दिया उस पर बात करेंगे, एंड अब क्या हो सकता है, मार्केट क्या यहाँ से रिवर्सल दिखाएगा या फिर मार्केट और ज़्यादा गिरेगा, सबके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं आपके फ़ायदे की चीज़ जो है, जो हमारे चैनल पर आता है उसको हम फ़ायदे ज़रूर कराते हैं। तो ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप टेलीग्राम को ज्वाइन करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आप टेलीग्राम को ज्वाइन क्यों करना है, सबसे पहले हम दिखाएंगे आज अपने मेंबर्स के प्रॉफिट जो हमारे मेंबर्स ने किए हैं। हालांकि आज ज़्यादा ट्रेड नहीं किया किसी ने, 1700, 381, 461, उसके बाद 731, 376, 13,000, 14,000 ऑलमोस्ट, 7644, 1350, बस इतना प्रॉफिट बनाया आज। अब आप बोलोगे भाई इतना कम प्रॉफिट, मेरे भाई मार्केट को तो देखो आप, मार्केट कितना आज चला है। अगर हम हाई को पकड़ें तो मार्केट का हाई है 19,580 और लो है 19,530। 50 पॉइंट के अंदर हमारा NIFTY 50 घूमा है। और आपको क्या मतलब क्या लगता है कि कितना ट्रेड बन सकता था आज के दिन में? आज ट्रेडिंग का चांस ही नहीं था, ठीक है। मार्केट एक चैनल में चल रहा था इस टाइम तक, अगर आप नोटिस करोगे ये मार्केट एक चैनल में था। कल का एक लो था, हमें लगा था कि अगर वो लो निकलेगा तो मार्केट अच्छा पैसा बनाएगा। देखो सुबह के टाइम में क्या हुआ, एक जो बड़ी दिक्कत हुई वो आपको बताऊंगा, आप भी जाके नोटिस करना। ये हमारा कल का लो था, मार्केट ने आज यहाँ पर काफ़ी सस्टेन किया। ऑलमोस्ट आप देखोगे तो मार्केट यहीं पर रहा है। अगर आप और ध्यान से देखोगे तो market first down side momentum, then ये साइडवेज मोमेंटम, एंड इसने ब्रेकडाउन नहीं किया, ठीक है। अब सुबह जब हमने अपने मेंबर्स को ये ट्रेड में दिया था ना, जब हमारा लेवल निकला 19,565 का लेवल और मार्केट हमारा क्या था 19,593, 94 तक, अच्छा खासा यहाँ पर मूव आया, लेकिन प्रीमियम नहीं बढ़े। इस टाइम में प्रीमियम ही नहीं बढ़े, तो हमारी वो ट्रेड एक तरीके से कैंसिल आउट हो गई। अदरवाइज हमारे बंदे पैसा बनाते और तो वो यहाँ पर दिखता, लेकिन अगर प्रीमियम ही नहीं बढ़ेगा तो हम कहाँ से पैसा बनाएंगे। देन उसके बाद हमारा मार्केट इस चैनल में चलता रहा और इस चैनल में पैसा बनाना बिल्कुल भी आसान नहीं था। लो निकाला, देखो मार्केट ने, ये देखो मार्केट डाउन आया, देखो एक दो रेड कैंडल, एक ग्रीन कैंडल कैंडल से वापस ऊपर, तीन रेड कैंडल साइडवेज। मतलब जब तुम चाहोगे ना कि मैं ट्रेड ले लूं, मार्केट साइडवेज हो गया या फिर मार्केट ने रिवर्सल दिखा दिया। यहाँ देखो इतना शानदार बुलिश कैंडल और अगली चार कैंडल वापस नीचे, मतलब यहाँ पर कोई सोचेगा कॉल में जाने के लिए और मार्केट वापस से नीचे आ गया, मार्केट साइडवेज हो गया, तो मोमेंटम तो अच्छा आज के दिन कतई नहीं था, ये बात आपको माननी पड़ेगी। और कभी-कभी ऐसा होता है, ठीक है। टेलीग्राम पर अगर आप रहोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पर मैंने एक ट्रेड सुबह दिया था, बड़ा नहीं, देखो ये लेवल्स इंपॉर्टेंट मिल जाते हैं आप लोग को जब मार्केट हमारा ओपन होता है उससे पहले। एक ट्रेड मैंने आपको दिया था बहुत लेट, जो था कहाँ से दिया था मैंने, forty three thousand seven hundred के नीचे सस्टेन हो जाए तो चले जाना। ये दिया था मैंने किसमें, बैंक निफ्टी में। मैंने बोला था आज रिस्की ट्रेड रहने वाले हैं, तो थोड़ा सा पहले ट्रेल करना, जो भी आप लेवल निकालें, एंड then उसके बाद आप लोग उसको आगे की तरफ बढ़ाना, अदरवाइज स्विंग लेके पैसा निकल जाना, ठीक है। ये चीज़ मैंने आप लोग को बोली हुई थी। थ्री पी एम पे भी हमने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया, जिसमें से एक दो मेंबर ने ट्रेड किया, अदरवाइज लोगों ने नहीं किया, क्योंकि भाई जिस तरीके का मार्केट था उस तरीके में ट्रेड करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, नो डाउट। अब ठीक है, इसको मैं हटा देता हूँ। अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में। तो आप जल्दी से पहले तो कर लो टेलीग्राम को ज्वाइन, because कल या परसों के दिन वहाँ पर मैंने 200 पॉइंट का बैंक निफ्टी का ट्रेड बनवाया था, जाके एक बार ज़रूर देख लेना। तो भैया यहाँ पर अब हम थोड़ा सा आ जाते हैं 15 मिनट के चार्ट के ऊपर। 15 मिनट का चार्ट देख लेते हैं कि 15 मिनट का चार्ट हमको क्या बता रहा है। उसके बाद हम थोड़ा सा देखो, मार्केट ने कुछ खास किया नहीं है जो कल लेवल्स थे, क्योंकि कल हमने देखो क्या शानदार रिकवरी दिखाई थी, ठीक है। कल के दिन मार्केट लो पे ओपन हुआ, मार्केट अच्छा अपसाइड गया और फिर साइडवेज हुआ। आज देखो तो मार्केट कितना रो रो के कितनी बड़ी बड़ी कैंडल्स बनी हुई है, विक बनी हुई है। इसका मतलब सिंपल होता है, मार्केट आपके स्टॉप लॉसेज लेता है। मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, मैंने आज को सुबह भी बताया था और मार्केट चल रहा था तब भी बताया था कि फ्राइडे का दिन मोस्टली ऐसा होता है जहां पर मार्केट आपका स्टॉप लॉस हंट करता है, आपको लॉस करवाता है। और इसी चक्कर में मेरे मेंबर्स फ्राइडे के दिन कम से कम ट्रेड करते हैं, क्योंकि उनको अपना वीकेंड ख़राब नहीं करना है। जो पैसा बन गया है पहले 4 दिन में उसको अच्छे से संभालो, अगले हफ्ते फिर काम आएगा वो। तो चलो पिछले 2 दिन का अब लो क्या बन चुका है, हमारा लो बन चुका है 19,520 से 530 के बीच का। तो अब अगर मार्केट हमारा इसके नीचे निकलता है, आपको बड़ा ट्रेड मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि आज हमने काफ़ी टाइम वहाँ पे रुक चुके हैं। तो जब भी ये ब्रेकडाउन आएगा, जब भी यहाँ पर सेलर्स हैवी होंगे मार्केट के ऊपर, तो वो मार्केट को अच्छा खासा नीचे ले जाएंगे। कहाँ तक नीचे ले जा सकते हैं उसकी बात कर लेते हैं। तो 520, 530 निकलेगा, हम आ जाएंगे 19,500 से लेके 19,490 तक। उसके बाद एक गैप है यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, और ये गैप की फिलिंग हो सकती है। जो गैप है वो है ऑलमोस्ट 40 से 50 पॉइंट का, यानी कि मार्केट हमारा 450 तक आ सकता है। और उसके बाद हमारा मार्केट आ सकता है कहाँ तक, 400 तक, ठीक है। ये आपके बड़े-बड़े लेवल्स हैं जो डाउन साइड मार्केट में आपको देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम में। मार्केट ने जो गैप बनाए हैं वो फिल तो होंगे अगर मार्केट नीचे आएगा, और उसी में आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, ठीक है, तब जाके आपका पैसा बनेगा। तो डाउन साइड के लिए आपको क्लियर रहना है कि आपको कब ट्रेड करना है। अब अपसाइड की बात करें तो इस बॉक्स को मैं थोड़ा सा करता हूँ बड़ा, ऊपर से करता हूँ इसको थोड़ा सा छोटा। अब दो लेवल निकल के आ रहे हैं, एक लेवल निकल के आ रहा है ये जो कि है ऑलमोस्ट 19,550-60 का, जहाँ मार्केट आज बहुत रुका है, और एक बड़ा लेवल है 19,590 और बोला जाए 19,600, जो कल और आज का हाई मान लो। मार्केट मॉर्निंग में जब ऊपर गया था तो ऑलमोस्ट 600 के आसपास गया था। तो आपको अगर बहुत सेफ साइड जाना है तो 19,600 के ऊपर जाओ एंड 19,520 के नीचे जाओ। बाकी जो चैनल है इसके बीच में मैं बोलूँगा आप अवॉइड कर लो मार्केट को, आपके लिए बढ़िया रहेगा। और कॉल साइड में थोड़ा ट्रेड कम बनाना, क्योंकि मार्केट आपको ट्रैप कर सकता है। अगर पुट साइड में निकलेगा तो आपको अच्छे टारगेट दे देगा, कॉल साइड में आपको अच्छे टारगेट नहीं देखने को मिलेंगे। इसलिए पुट साइड के लिए ज़्यादा देखना, अगर मार्केट ब्रेकडाउन करेगा तो आपको फ्री फॉल में अच्छा फ़ायदा हो सकता है। जैसे कि अगर आप कल का दिन देखो तो ये एक बड़ी कैंडल आई थी, उसके बाद क्या हुआ, मार्केट साइडवेज। जिसने इस कैंडल में पैसा नहीं बनाया उसने पैसा नहीं बनाया, जिसने इस कैंडल में पैसा नहीं बनाया उसने पैसा नहीं बनाया मेरे भाई, तो ये चीज़ समझो। लेकिन अगर पुट साइड की बात करें तो यहाँ पे देखो जब हमारा मार्केट यहाँ पे निकला, देखो आपको मैं लगातार ये चीज़ें समझाता रहता हूँ ताकि आप लोग को भी पता चले कि भैया पैसा किस तरीके से बनता है। अब पुट में देखो, पुट में यहाँ पर देखो क्या ज़बरदस्त पैसा छापा था लोगों ने, ये कंटिन्यू फॉल, यहाँ पर देखो कंटिन्यू फॉल, तो ऐसे में पैसा आपका अच्छा बनता है, ये बात मान के चलो। लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, कल हम बात करेंगे डेली और वीकली कैंडल पे, लाएंगे आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स, पुराने स्टॉक्स पर भी बात करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछो। टेलीग्राम ज्वाइन करना आपकी मर्जी है भैया, आपको अगर प्रॉफिट चाहिए, आपको अगर सीखना है तो ज्वाइन करो, नहीं करना है आपकी मर्जी, कोई आप पे फोर्स नहीं। हाँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये बताना चाहूँगा कि जो भी आपको एक्स वाई जेड वहाँ पर मिलेगा वो फ्री में ही मिलेगा। So thank you so much. मिलते हैं आपको बैंक निफ्टी की वीडियो के अंदर, क्योंकि बैंक निफ्टी काफ़ी इंटरेस्टिंग लेवल पर है तो वो भी डिस्कस कर लेते हैं। चलो थैंक यू.